Welcome to Fake Seer Market आज दो कंपनी के News आते ही पुरा Market सेक्टर हिल चुका है जैसे कि आपको बताना चाहूँगा एक कंपनी है टाटा कोफी नाम आप सुने ही होंगे टाटा कोफी और दूसरी कंपनी है टाटा कंजूमर Tata consumer के share price करीब 700 रुपे के है और Tata coffee के share price करीब 213 रुपे के है अब यह company हो रही है merge मतलब यह company बंद होगी और यह company से जूड़ जाएंगी कि मतलब अब दोनो company इसका एक कारण है दोनो company में ध्यान देने से अच्छा एक company में हम लोग ध्यान दे तो उसके share price भी अच्छे से बढ़ेंगे और यह company अच्छे से growth करेगी और यह company के fundamental भी strong होंगे वैसे तो TAC के Tata consumers के जो fundamental है और तो सबसे अच्छे ही है और TAC भी अपने आज के दिन 8% की बरुत्री भी की है तो चलिए आते हैं पहले news देखते हैं कि Tata तो यह दिन पहले कि news आई हुई है कि भाई जो Tata coffee है अब उसको हम लोग merge करके Tata TS मतलब जो Tata consumers है अब उसमें join करते हैं ठीक है तो आप पढ़ सकते हो दो मिनिट के रोकिए और यह देखिए पहले ध्यान से उनका एक plantation है Tata coffee का जो उसको बंद कर रहे हैं मतलब dimrage कर रहे हैं और उसको Tata consumers पर ले जा रहे हैं ठीक है तो आईए पहले shares देखते हैं company के और company कुछ खास बारें बताता हूँ कि company को या shares लेने चाहिए कि नहीं तो guys आपको screen पर दिख रहा हुआ Tata coffee के shares price company ने आज 16 रुपया उपर गई और 8.54% का return दे चुकी है आज के खाली दिन फिर company 5% का दी और एक महिने में 6 महिने में आपको दिख रहा होगा और एक साल में company के कुछ result नहीं अच्छे होंगे साल के पर इसी कारण से आप company Tata consumer में जा रही है क्योंकि अब company को ज़्यादा ध्यान दिया जाए और company के अच्छे मतलब मकान पर पहुचे एक अच्छा result मिले साल वर में और जो हमारे sales holder हैं जो इनके shares हैं इनको कोई घबराने की बात नहीं है जो इनके जितने भी shares होंगे 10 shares हो 20 shares हो उनको उसी के हिसाब से उसमें मिलेंगे Tata consumers में आये पहले Tata consumer की share price देखते हैं और उस हिसाब से आपको shares मिलेंगे तो friends आपको दिख रहा होगा Tata consumer का share price यह 765 रुपीज का है और आज के दिन यहाँ 22 रुपए उपर गया 3% का return दे चुकी है company का 5 जिन का return देख लेते 2 फिर एक महिने का return है करीब यह company भी थोड़ी नीचे चल रही थी महिने का 4% का गिरावाटे और एक साल के अंदर 2% का इसने return दिया है ठीक है अब आप पोच रहोगे company के दोनों के market value क्या दोनों के market value जोइंट हो जाएंगे हाँ अगर एक company के 60.000 करोर की cap है company तो उसके जो 40.000 करोर की company है उसमें दोनों जोइंट हो जाएंगे तो company को एक अच्छे result चाहिए अब यहाँ idea तो आपके पास अगर टाटा कोफी के 10 share से हैं तो आपको इसके 765 मतलब जो 765 रुपीस के हिसाब से ही मिलेंगे अब जैसे आप into करिए अब दो सो पचीस रुपे के एक share से तो यहाँ पर 765 मतलब आपके तीन share के बराबर एक share से रहेंगे जो जैसे कि आपको समझ में आ गया कि किस कारण से मार्च और आपको अच्छी benefit मिलेगी या अब या कम